पंजाब में आम आदनी पार्टी और कॉंग्रस की बीच इन दिनों सोशल मीडिया पर जम कर मुकाबला हो रहा है डिजिटल मीडिया कैमपेनिंग में बीजेपी अपने प्रतिदंदियों या विपक्ष के नेताओं और पार्टीयों से इतनी आगय क्यों है इसका जवाब बड़ा सटीक सा है खत्रे को या चुनोतियों को पहले भाप लेना अपने आप में एक बहुत बड़ी राजनेती की योग्यता होती है इस चीज को बीजेपी ने 2014 के पहले ही भाप लिया था और बीजेपी इस चीज को समझने लगी थी कि 100 करोण की जनसंक्या में अगर राजनीत में अपना चेहरा चमकाना है तो एक एक आदमी से आपका कॉम्निकेशन होना बहुत जरूरी है 100 करोण की जनसंक्या वाले देश में वन टू वन कॉम्निकेशन कभी भी पॉस्विल हो नहीं सकता है परतिदोंदी जितनी भी पार्टीयां है वह अभी भी पुराने धर्रे पे चल रही है और चल रही थी और उनका ये मानना था कि वो नेता है जो नेता जी ने बोल दिया बस वही एक फर्मान होता है बीजेपी ने इस चीज को चेंज किया, Communication Science के महत्व को समझा और एक-एक आदमी तक अपनी बात पहुचाना उनको कन्विंस करने के लिए सबसे पहली शर्त होती है कि तथ्य परक मुद्दों को एक-एक आदमी तक पहुचाया जाए बिपक्ष इस चीज को नहीं भाप पाया, Communication के इस नबज को Communication की इस ताकत को नहीं समझ पाया इसलिए वो Digital Marketing की जो Option है, जो उसमें Potential है उसको भाप नहीं पाया और अभी भी बहुत सारी बड़ी पार्टियां उनकी IT की टीम इतनी स्ट्रॉंग नहीं है जितनी की BJP ने अपनी IT की स्ट्रॉंग टीम बनाई BJP ने आज ये टीम नहीं बनाई, 2014 के Election Campaign के पहले ही उन्होंने एक बहुत बड़ा IT का Infrastructure अपनी बात को Communicate करने के लिए लोगों तक पहुचाने के लिए खड़ा किया, ये एक wisdom बोला जाएगा, एक होता है positive communication, एक होता है effective communication, good communication and effective communication BJP और दूसरे नेता good communicator तो हो सकते हैं, good communication का मतलब है कि ठीक है हम आपकी बात को समझते हैं effective communication का मतलब ये होता है कि सामने वाला आपकी बात को समझ रहा है और आपके कहें अनुसार वो एक्ट भी करेगा, यानि vote आपको देगा BJP इस fund पर काम कर रही है कि communication हो, वो effective communication हो, जिसके लिए different तरीके के platform की जरूरत होती है electronic media, social media, print media, wall, painting वगर, सारी चीजे traditional है, एक नया approach है